बच्छों कैसे हो आप लोग आशा करता हूं कभी अच्छे होगे हम लोग exercise 13.1 सालों कर रहे हैं class 10 के NCRT में से surface area volume chapter से इसमें को question no.6 कभी important है question no.6 अभी हम समझेंगे कभी detail में और कभी simple तरीके से तब की step का question आप से कभी miss न हो और आपका full mark से मिले तो question no.6 बोलता है बच्छों कि medicine capsule is in the shape of a cylinder with two hemispheres stuck to each of its ends the length of the entire capsule is 14 mm and the diameter of the capsule is 5 mm find its surface area तो बच्छों देखे इसमें capsule दिया हुआ है जो इसको total length 14 mm है और जो इसका diameter है वो 5 mm का है तो इसमें total surface area को हम लोगो find out करना है तो चलिए बच्छों इस question को काफी simply तरीके से और काफी अच्छे से हम लोग solve करते हैं और समझते हैं तो सबसे पहले हम इसका diagram बना लेते हैं थाकि इसको समझने मीजी हो तो बच्छों देखिए यह वो capsule है इसका total length दिया है इतना 14 mm का और इसका diameter दिया है 5 mm का तो देखिए यहीं पे एक चीज़ समझने वाला है कि यह जो हिस्सा है यह जो हिस्सा है तो यह क्या है इसका radius है तो 5 का radius 5 mm का diameter है तो उसका radius कितना हो जाएगा 5 by 2 और यह भी एक radius है यह भी हो जाएगा 5 by 2 तो 5 by 2 mm और यह 5 by 2 mm हो जाएगा दोनों कितना हो जाएगा 5 by 2 प्लस 5 by 2 ये हो जाएगा बच्चों 5 वो 5 जो है 14 से मानस हो जाएगा तो जो लेंथ आप सिलेंडर है वो ये वाला हिस्सा हो जाएगा वो 14 मानस 5 9 mm का ये लेंथ हो जाएगा मतलाब इसमें हम लोगों को दो पार्ट है एक ह Eagles पार्ट है इसके एक केप्सृल का और एक सिलेंडिकल पार्ट है तो लेंथ देखिए, सिलेंडर का जो सर्फेस हरी होता है, टू पाई रेच होता है, प्लस इसमें दो थो हमिस्प्रिकल पाठ है, दो थो अर्द गोला है, दोनों को मिला देंगे, तो हम लोगों को पूरा गोले का, अगर हम ले लें, सर्फेस हरी है, टोटल सर्फेस हरी है, तो दोनों को वो मिलाने के बराबर हो जाएगा यह चलिए आप लोगों के लिए मैं इसको मिला के लिख देते हूं तो 2 pi r square into यह प्लस 2 pi r square यह हो जाएगा 2 pi r h plus 4 pi r square अब इसमें common क्या है देखे 2 pi r common है common निकाल देंगे तो अंदर क्या पचेगा h plus 2 r अब यहाँ पर देखे जो d है वो 5 mm है diameter तो r क्या होगा r equal to 5 by 2 mm अब इसमें value put कर देंगे हम लोग ते हो जाएगा 2 into pi into r का value 5 by 2 bracket में h का value 9 है यहाँ से हमने 9 लिया हुआ है plus 2 into 5 by 2 हो जाएगा r का value तो 2 अंजा 2 अंजा ते हो जाएगा 2 into pi का value 22 upon 7 रख देते हैं into 5 by 2 into bracket में 9 plus 5 अब देखे 2 1 जा 2 2 1 जा 2 22 upon 7 into 5 into 9 5 14 7 1 जा 7 7 2 जा 14 अभी हो जाएगा 22 into 5 to 10 which is equal to 220 mm square यह क्या हो जाएगा बच्चों जो दिया हुआ capsule है उसका total surface area बोलिए यह surface area बोलिए तो surface area आप the capsule equal to 220 mm square तो असर करता हुआ बच्चों इस वीडियो से वाला question काफी सरल तरीके से और काफी deeply आपको समझ में आगे होगा आप लोग वीडियो को like करिए, share करिए, channel को subscribe करिए और bell icon press करना न भूलिए वीडियो देखने के लिए मिसा के तरह आप लो करिए